जी का अभी बासन पे समर्पन करने के लिए, समर्पन देने के लिए यहां उपस्ति ठीक है मैं कुछिस करूँगा हिंदी में बोलने का, मैं इस सदन पे विश्वास है यहां उर्दू समस्कृत हिंदी का यह समंदर है, इस समंदर में मुझे दुटने नहीं देंगे यह जो प्रेसिडन के बासन में, इसी में मुझे गिता आता है, इसी में मुझे कुरान दिकाई देता है और इसी में मुझे बाइबल दिकाई दे रहा है और इसी में मैं गुरू गरान्ट साहिब दिकाई देता है इस पार से भी इतना आवास और हमरे यहाँ से भी इतना आवास लेकिन इसी प्रेशिडंट स्टिस में यही गिता का आवास है यही कुरान का वास है यही गुरुगरान शाहब का वास है यह नए भारत की आवास है मोधी जी का दिशा में दाशा में भारत बर्ष को भारत माता को आगे ले जाना का सब्द इदर समा है यहां बूत्खाल है यहां बर्तमान है यहां वो भी सह है मैं उस परदेश से आता हूँ औरनासल परदेश से जिसको बार बार हमारे परुशी कलिम करता है कि हमारा तरित्री है लेकिन मोदी जब भी औरनासल परदेश आता है हमारा परदेश को जोहिन का परदेश नाम दिया गया है वहा खर कई किसी से मिलते हैं तो जएहन से चुवागत करते हैं इसलिए मैं बारत बर्स और इस सदम का आज ये बादा करता हूँ कोई भी बारत औरना कल कर कोई भी ऐसा नविक नहीं है जू शाइनाफ की ओड़ McGोंट की ओड़ देखे मैं दूबरा यहां आया हूँ परलेमेन में मैं उस पार बेटके हम भी सिलाते थे लेकिन उस सिलाई में कोई गहराई नहीं है मैं उस पार बेटके हम भी बहुत जूरदार हला करते थे लेकिन इस बार रूरेल इंडिया के दिल में आखू में खानू में मोदी जी का आवास गुंजे है उस आवास में सबका साथ था उस आवास में सबका विकास था उस आवास में सबका विश्वास था इसलिए हम दूबरा यहां सुनके आए हैं और मैं शेर्मेन साब यह बताना साहता हूँ पूबत्तो राज्यू में एट इस्तेत है इसमें से आप लोगों में भी बहुत कोम लोग जानते हैं औरनासल परडेस औरनासल परडेस का केपितेल क्या है जब भी मुझे परडेस होने का मोगा मिलता है आप सिलोंग से हैं ना वेरेस मेरा केपितेल इतानगर है इसमें हम बंसिते मेगलिया बंसिते मोनिपूर, मिज़राम, पिरुपुरा, औरनासल बंसिते आजादी के 67 येर्ट में मोदिजी आने का बाद ही आज मेगलिया मेरेलवे क्या है किरिपुडा में रेलवे किया है और ओरनास और कोटेस में मौनिपुड में दूसाल के बाद मिजड़ा में दूसे साल के बाद रेलवे का नقसा में जुरा है ये मौदी जी इसलिए मौदी जी को میں वगवान का उफ्तार के रूप में देखता हूँ जिन्हों ने लूक इस पॉलिसी यूके थरकर ने दिया था मोधी जी ने कहा लूक इस से नहीं होगा एक इस पॉलिसी एक इस पॉलिसी के आदार पे मुझे हमें रेलवे में जुरे एक इस पॉलिसी के आदार पे पहली बार वहाती से मैं अपना हूम ताउन पासिगार में प यही सपना मोदी जी ने किया है बर्मो पुट्रों के अब नदी के उपर में बोगी बील विरिस जिसमें हम दूगंते लगते थे दिब्रुगोर मेडिकल जाने के लिए नो मिनित में मैं आज दिब्रुगोर पहुंचता हूँ जिसमें अलुबारी विरिस जुरे दिब्रुग विरिस जुरे ये क्यूल हम सब्भाबिकों के लिए नए है ये सिमा स्रकसा और डेश का हीट में उसी पूल से हमारा मिलेतरी जाते है उसी पूल से हमारा आंस अमुनेस्टन जाता है और हम बिना हत्यार से बारत बर्ष को रक्षा करके करा हूँ हमरा प्रोडेश में आज पेमा कंदू अरुनाबूल सीब मिनिस्टार योंगेश सीब मिनिस्टार दा मोस्ट परफॉमिंग सीब मिनिस्टार डिगलार बाएद आज तक इन्होंने दिग्लार किया ऐसा एक पर्मिसिंग लीदर के साथ आस अरुनासर पर्टेस है और अबिस्था आने अलग काल भी ये पेमा कंडू बारत बर्क से सबसे एक नमबर वान मुख्यो मुंत्री बनेंगे ये क्योल बनने से नहीं होता है लुगू का दिल में साइना बर्टर में नारेंडरो मोदी जी का सिलिंदर पहुंचाया बहुत सा ऐसे मा बहने के दिल में आकू में आचू निकलते हुए सिलिंदर को पकरते हुए हाल चापते हुए ये मोदी जी ने बेजा है क्या यही सुपनाता अंतदया जिसमें हमारा नरेंडो मोदी ने साइना बुरदर तक आज सिलिंदर पहुशाया है और मेडिकल सेकुरिटी दिया है और बहुत से तेलिकॉम में और एर सर्विस में सारा सुप किया है तो सेर्में साहब इसलिए में मोदी जी को में अंत में ये कहना साहूंगा जब इस दुनिया में जब भी अत्तसार होता है साइद मुहमद पर्पेत को भी इनसान के रूप में इनको भी इस दुनिया में बेजा है जब जब यहाँ इस दुनिया में अत्तसर होता है बत्तसर होता है तो तो सहित राम को भी इंसान का रूप में बेजा है मैं मोदी जी को भी उस रूप में देखता हूँ आने अला काल का फारण को आगे करने के लिए आपका बहुत बहुत दर्णवाद देता हूं बहुत प्रियादा करता हूं